Hello Friends, स्वागत है आप सबका मेरे YouTube चैनल जिसका नाम है Vikas31Tech। तो फ्रेंड्स, आपने YouTube पर काफ़ी सारी वीडियोस देखी होंगी जिसमें आपको बताया होगा कि जब आपके एक लाख सब्सक्राइबर हो जाते हैं तो आपके YouTube चैनल पे आपको कौन सा फीचर दिया जाता है, जब आपके एक मिलियन हो जाते हैं तो आपको कौन सा फीचर मिलता है, दस मिलियन हो जाते हैं तो कौन सा फीचर आपके चैनल पे दिया जाता है, और जब आपके हंड्रेड मिलियंस हो जाते हैं तो आपको कौन-कौन से फीचर अपने चैनल पे देखने को मिलते हैं। लेकिन फ्रेंड्स, मैं आपको बताना चाहता हूं कि अगर आप एक यूट्यूबर हैं तो आपको कम सब्सक्राइबर्स पे क्या मिलता है वो भी आपको पता होना चाहिए। और आज की इस वीडियो में मैं आपको सिखाने वाला हूं कि जब आप अपना चैनल क्रिएट करते हैं, आपके जीरो सब्सक्राइबर होते हैं तो आपको कौन सा फीचर दिया जाता है। उसके बाद जब आपके चैनल पे पचास सब्सक्राइबर होते हैं तो आपको कौन सा फीचर आपके चैनल के ऊपर मिलता है। उसके बाद जब आपके सौ सब्सक्राइबर हो जाते हैं तो आपको कौन सा फीचर दिया जाता है, और जब आपके पाँच सौ सब्सक्राइबर होते हैं आपके चैनल के ऊपर तो आपके चैनल पे कौन-कौन से फीचर्स ऐड हो जाते हैं। और उसके बाद जब आपके चैनल के ऊपर वन थाउजेंड सब्सक्राइबर मतलब हज़ार सब्सक्राइबर हो जाते हैं तो आपके चैनल पे आपको क्या-क्या फीचर्स देखने को मिलते हैं, ये सारी चीज़ों को मैं डिटेल में यहाँ पे बताने वाला हूँ। तो वीडियो बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है, तो वीडियो को पूरा शुरू से लेके अंत तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके उसे ऑल पे सेट कर लें, जिससे आपको मेरी आने वाली हर एक नई वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिले। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले बात करते हैं जीरो सब्सक्राइबर पे आपको क्या मिलता है। तो फ्रेंड्स, जब भी आप नया चैनल बनाते हैं तो आपके चैनल के ऊपर कोई भी सब्सक्राइबर नहीं होता, जीरो सब्सक्राइबर होते हैं। तो यूट्यूब की तरफ से आपको एक फ़ीचर दिया जाता है जिसका नाम है मेंशन करना। मतलब आप अपनी जो भी यूट्यूब वीडियो डालते हैं उसके टाइटल और डिस्क्रिप्शन के अंदर आप किसी भी बड़े यूट्यूबर या फिर छोटे यूट्यूबर को मेंशन कर सकते हैं। इससे वो आपकी वीडियो में टैग हो जाते हैं और जब आप अपनी वीडियो को लाइव करते हैं, पब्लिक करते हैं, तो वो पर्सन जिसको आपने उसमें टैग किया है उसके पास उसका नोटिफिकेशन चला जाता है। तो इस तरीके से ये मेंशन फीचर वर्क करता है। और इसके बारे में डिटेल में जानने के लिए मैंने ऑलरेडी इसके ऊपर वीडियो बना रखी है, उसका लिंक मैं आपको आई बटन में दे दूंगा, आप वहां से जाके ईजिली उसे सीख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अब बात करते हैं कि जब आपके चैनल के ऊपर पचास सब्सक्राइबर हो जाते हैं तो आपको कौन सा फीचर दिया जाता है। तो फ्रेंड्स, जब आपके YouTube चैनल के ऊपर 50 सब्सक्राइबर हो जाते हैं तो YouTube की तरफ से आपको एक फ़ीचर मिलता है जिसका नाम है YouTube लाइव। मतलब आप अपने चैनल के ऊपर लाइव स्ट्रीम कर सकते हैं और अपने जो भी ऑडियंस है उसके साथ आप एंगेज हो सकते हैं। इससे आपके व्यूज़ बढ़ने में आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प होती है। तो फ्रेंड्स, अब आगे बढ़ते हैं और मैं आपको बताता हूं कि जब आपके चैनल के ऊपर सौ सब्सक्राइबर हो जाते हैं तो यूट्यूब की तरफ से आपके चैनल के ऊपर कस्टम यूआरएल का जो फीचर है वो इनेबल किया जाता है। मतलब आप अपने जो आपके चैनल का लिंक है वो काफ़ी लंबा होता है, उसे आप अपने अकॉर्डिंग कस्टमाइज़ कर सकते हैं, मतलब उसमें आप कुछ भी चेंज कर सकते हैं।
ये भी मैंने इसके ऊपर भी वीडियो बना रखी है, उसका लिंक मैं आपको आई बटन में दे दूंगा, आप वहाँ से जाके इजीली उस वीडियो को देख के सीख सकते हैं कि आप कैसे अपने चैनल का जो यूआरएल है उसको कस्टमाइज़ करें। उसके बाद बात करते हैं कि जब आपके चैनल के ऊपर 500 सब्सक्राइबर हो जाते हैं तो फ्रेंड्स 500 सब्सक्राइबर होने पर एक बहुत ही कमाल का फीचर आपके यूट्यूब चैनल के ऊपर आपको देखने को मिलता है, जिसका नाम है कम्युनिटी टैब। उसके अंदर आप अपनी पिक्स अपलोड कर सकते हैं, कोई वीडियो अपलोड कर सकते हैं, लोगों से पोल ले सकते हैं, उनकी राय ले सकते हैं, पोल करके आप अपनी किसी वीडियो का लिंक वहां पे दे सकते हैं। तो एक बहुत ही कमाल का फीचर है जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करता है आपके यूट्यूब चैनल को ग्रो करने में, आपके व्यूज़ बढ़ाने में, आपके सब्सक्राइबर इंक्रीज़ करने में। उसके बाद फ्रेंड्स अब 1000 सब्सक्राइबर पे आपके चैनल के ऊपर क्या-क्या मिलता है वो मैं आपको बताने वाला हूँ। तो फ्रेंड्स जब आपके चैनल के ऊपर 1000 सब्सक्राइबर हो जाते हैं तो फ्रेंड्स इसके साथ साथ आपको एक और कंडीशन फुलफिल करनी पड़ती है जिसका नाम है 4000 ओवर वॉच टाइम। जब ये आपके चैनल पे कंप्लीट हो जाता है लास्ट 365 दिन के अंदर, तो ये दोनों जब आपके चैनल के ऊपर 1000 सब्सक्राइबर और 4000 घंटे का वॉच टाइम हो जाता है तो आपका चैनल मोनेटाइज हो जाता है और आपके चैनल के ऊपर एड्स चलने लगती हैं जब आप उसे मोनेटाइज करवा लेते हैं और उससे आपकी अर्निंग होती है। तो ये बहुत ही कमाल के फीचर्स हैं सारे जो आपके चैनल के ऊपर थोड़े-थोड़े सब्सक्राइबर पे अवेलेबल हो जाते हैं और आपके चैनल को ग्रो करने में आपकी काफ़ी ज़्यादा हेल्प करते हैं। तो फ्रेंड्स अब आपने अच्छे से सीख लिया होगा कि आपके 0 subscriber, 100 subscriber, 50 subscriber, 500 subscriber और 1000 सब्सक्राइबर पर आपको कौन-कौन से फीचर अपने यूट्यूब चैनल के ऊपर देखने को मिलते हैं जिससे आप अपने यूट्यूब चैनल को ग्रो कर सकते हैं, उसमें व्यूज़ सब्सक्राइबर इंक्रीज़ करवा सकते हैं। अगर फिर भी वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन, कोई भी क्वेरी है आपके माइंड में तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएं। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई हो तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें। Thank you.